मुरादाबाद से खबर है पंगला देश में हालात खराब होने के बाद कई दिन तक कॉलेज में बंद रहकर मुरादाबाद वापिस आई अचल सैनी ने बताया कि प्रोटेस्ट के बाद एकदम हालात खराब हो गया और कॉलेज से बाहर ना जाने के हमारे लिए इस तक तादेश दिये गया है एसे में किसी से कोई बातचीत नहीं हो पारी थी हमसे कहा जा रहा था कि सब ठीक हो जाएगा लेकिन कुछ ठीक नहीं हो बाहर किर्दिती और खराब थी किसी तरह से सरकार से अप्रोच की गई और हमें इंडिया भेज दिया गया है तब 22 जुलाइग को हमें बताया गया कि आप इंडिया वापिस जा सकते हैं क्या नाम है आपका रामकिसन सेनी अचल सेनी बंगलादेश की पढ़ाई करने लिए वहां पर जगड़ा स्टार्ट हुआ है जगड़ा स्टार्ट होने के बाद में लगवाग एक अपता हुआरी बच्ची से कोई भी संपग नहीं हो पाया था जिल में बहुत ऐसा लग रह आफके बच्चे सुरक्षी से खाने मिल अपको लेकिन भी वार दिन नीमाना कि उसके बाद में फिर हमने इनसा कहा हमँआ हैं को वहार बच्चे को पापस भेट दीजी लेकिन कि हमारे जो गवर्मर्मेंट पर इंडिया वापस आये कि इस टेम पर एक हपते पर तुमारी ब लेकिन हमारे बच्चे डर के महल में अंदर बन थे लेकिन खाना वो लोग दे रहे थे अंदर लाष्ट बार हमारी बात हुई थी लगवगू लेकिन वहारी बच्चों के अंदर बच्चों के अंदर यह थे कि हम से बात नहीं हो पा रहे थी और यहां पर मार काट हो रही है कि बच्चे मतलब यहां ऐसी आ रही थी थी घर का महौल के ऐसा लग रहा था कि बोले अच्चे भी हम पहुच्जान लेका आ जाए तो मैं तो पार बार यह कहुंगा हमारे जमूदी सरकार का बहुत धन्यवाद हुआ कि इन्हों नहीं हमारा बच्चे को बाहर निकाला इंडिया गवर्मेंट का बहुत-बहुत-बहु बार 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 बोले छार पांत दिन लग जाएंगा इक हट्थ निगा लेकिन कि अटृ बडर पार लोग किया है नाम अचल सेनी चाहां यह इस तो बंड्याइश की पढ़ाई कर रही हूं का जी मेडिकल कॉलेश नाथ हैं कर दो किया कुरा अधिया तो कि वहां पर प्रोटेस्ट चल रहा था? फिर वहां पर बहुत जादा परस्ति थी खराब हो चुगी थी फिर कॉलेज स्कूल साभी बंद हो गए थे हम लोगों का 18 को एक्जाम था भो भी पॉस्पॉंट कर दिया था फिर उसके बाद फूरा हम लोगों को बहार नी जाने दिया फिर सीनियर्स ने हम कोई भी कॉंटक् से सीनियर्स ने गवर्मेंट को अप्रोच किया कि हमें इंडिया वापिस भेज दीजिए पर टीचर्स माननी रहते कि नहीं अभी आप चार पांस दिन में ठीक हो जाएगा बर ठीक नहीं हो रहा था बाहर की इस्तिती बहुत खराब थी फिर उसके बाद हमने जादा फोर्स कि इंडिया अमेशी ने गवर्मेंट बंगलादेश की गवर्मेंट को फोर्स कि इंडियन बच्चों बच्चों को बापिस भेज दी जैन फिर उसके बाद 22 को प्रिंसिपल मारे होस्टेल आए दैन प्रिंसिपल ने बोला कि आप इंडिया वापिस जा सकते हैं 23 की सुभा म नाइन ओक्लोक में हम निकल गए थे वहां से फिर उसके बाद इंडियन मेशी की बजह से हम वापस आये कैसे वहां से हम लोगों को बाई बस हम कोलकाता तक आये हैं कि इसके बाद हम मुरदबाद बाई ट्रेन पोचे हैं वह हम अपने उससे पैरेंस क्या रोल रहा है इंड इंडियन गवर्मेंट का यही रोल है कि उन्होंने फोर्स किया बांगलादेश की गवर्मेंट को टीचर्स को या फिर प्रिंसिपल को उन्होंने फोर्स कर रहा तब हम वापस आये हैं आई वोड लाइक तो थेंक फूर इंडियन गवर्मेंट फोर हैं अगर इंडियन गव कि वहाल यूऒंप तो प्रिंसिपल सिंध भूर में कि अजसे भीस इंग जफाझ हम लोगों को अगी आलें दर लग तक हम लोगों थे हम लोगों से लिए हैं लोग तो अगर अदृ सो ऑज Twitter लाघरल में tı हम लोगों थेàiurable तो फitrick नहीं है में संघ को जेञा एंवर हम स्रYA कि पार निकल रहे तोος ही जी उनका भी फुल शबुटम थानों लिए बाहर जाने के लिए इस पहुच मिश्त पालीन हैं और शुपषै बत faireland जी घर आकर बहुत जादा रिलेक्स और फ्री माइंड बहुत जादा अच्छा फेल हुआ क्योंकि हम वहां से इतनी जर मतलब बहुत जादा कंडीशन घरापती वहां से हम भार निकल कराएं तो बहुत जादा अच्छा लगा मुरादबाद से रेहान अंसारी की रिपोर्ट